एक ओर कोरोना की मार तो दूसरी ओर जल संकट का गहराना लोगों को बेदम कर रहा है। गर्मी का पारा चढ़ता ही जा रहा है और लोगों के समक्ष पानी के लिए हाहाकार मचा हुआ है। डोमचांच प्रखंड अंतर्गत बेहराडीह पंचायत के ग्राम सरोनिया हरिजन टोला में मुख्यमंत्री जन नल योजना के तहत सोलर आधारित जलापूर्ति योजना के तहत पानी टंकी लगाई गई थी, जो महीनों से बंद पड़ा हुआ है। लगभग 300 आबादी वाले इस गाँव में महज एक चापाकल है, जिस पर लोग पानी के लिए निर्भर हैं। बाकी के चार चापाकल खराब पड़े हुए हैं। ग्रामीणों का कहना है कि लोगों ने मुखिया जिला परिषद सदस्य को भी समस्याओं से अवगत कराया। सभी ने सिर्फ आश्वासन देकर छोड़ दिया। समस्या का निदान करने के बजाय जनप्रतिनिधि कान में तेल डालकर सो गए हैं। ग्रामीणों ने कहा कि शासन और प्रशासन सब कोरोना में लगे हुए हैं, किसी का ध्यान अन्य कार्यों के प्रति नहीं है। सिर्फ कोरोना ही समस्या नहीं है, समस्या जल और नल का भी है। गाँव में आसपास के जितने भी कुएँ हैं वो सभी सूख चुके हैं। मामले को लेकर जिला परिषद सदस्य शांति प्रिया ने कहा कि सरोनिया गाँव के अलावा कई गाँवों के खराब पड़े चापाकलों की सूची डोमचांच बीडीओ और कोडरमा उपायुक्त को लिखित रूप से अवगत कराया गया है, लेकिन अभी तक इस पर कोई पहल नहीं हुआ। हालाँकि बीडीओ मनीष कुमार ने कहा कि जल्द ही समस्या का निदान हो जाएगा। शांति प्रिया ने कहा कि हमने पीएचईडी विभाग के एग्जीक्यूटिव को भी समस्या से अवगत कराया, लेकिन कोई पहल अभी तक नहीं हुआ। वहीं मुखिया राजेंद्र मेहता ने यह कहा कि मामले पीएचईडी विभाग का है, मेरा नहीं। मैंने गाँव वालों को नंबर दे दिया है, वो नंबर पर फोन करके बुलाकर ठीक करवा ले। पीएचईडी विभाग की उदासीनता के कारण आज कई चापाकल खराब पड़े हुए हैं।
पानी आज दो महीना से बंद है, यहाँ एकदम कल बंद है दोनों, दो महीना से। चापाकल यहाँ पाँच गो है, जो पाँच गो चापाकल में एगो चल रहा है। अब यहाँ जनसंख्या कम से कम तीन सौ से अधिक है, जिसमें कि एक चापाकल से कितना लोग सक्सेसफुल कर सकते हैं? नहीं कर सकेगा ना। इसको सूचना मुखिया को दिए थे और इसका इसका सिवाय तो शांति प्रिया को दिए थे, जिला परिषद को और मुखिया को दिए थे।
प्रिया जिला परिषद।
अभी तक कोई सुनवाई नहीं की।
Bureau report, V Time News, Koderma.